हेलो एवरीवन, मैं हूँ ANISHA, COOKWITHANISHA में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ व्रत में खाए जाने वाले आलू टमाटर की चटपटी सब्जी, जो बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए हम बनाते हैं aloo tamatar ki sabji. इसके लिए यहाँ मैंने तीन टमाटर ले लिया है और इसको हम जो है काट लेंगे पतला पतला, बहुत ही बारीक बारीक इसको काट लेंगे, जिससे ये जल्दी से जो है गल जाएगा। तो यहाँ मैंने सारे टमाटर काट लूँगी मैं यहाँ पर जितना भी मेरा टमाटर है। अब इधर मैंने कढ़ाई ले लिया है, उसमें मैंने तेल डाल दिया है गरम करने के लिए। आप चाहें तो घी डाल सकते हैं। और यहाँ तेज़पत्ता, लाल मिर्च, जीरा और आधी छोटी चम्मच हींग डाल दिया है मैंने। और इस सबको लाल होने देंगे। हींग से आलू टमाटर का सब्जी जो है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए हींग ज़रूर डालें। और इसको मैंने अच्छे से लाल कर लिया है। अब इसमें जो मैंने टमाटर काट के रखा था वो डाल दिया है मैंने और इसको अच्छे से हम भून लेंगे जब तक ये गल ना जाए। इसलिए यहाँ पर थोड़ी सी जो है मैं सेंधा नमक अभी डाल रही हूँ ताकि टमाटर जल्दी से हमारा गल जाए और बहुत ही जल्दी ये सब्जी जो है बन के रेडी हो जाता है। तो चलिए अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने बॉयल आलू ले लिया है पाँच, इसको हम चॉप कर लेंगे। aloo tamatar ki sabji के लिए जो है आलू बॉयल और ठंडा लीजिए ताकि जो है सब्जी बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर गर्म आलू रहेगा तो सारा आलू मैसी बन जाता है, तो इसलिए जो है ठंडा करके आलू को फिर यूज करें। तो इस तरह से मैंने सारे आलू कट करके रख लिए हैं। इधर हमारा टमाटर भी गल चुका है, तो अब इसमें हम अपना आलू ऐड कर देंगे और इसको भून लेंगे। अब यहाँ जो है मैं थोड़ी सी हल्दी की पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा धनिया पाउडर आधा आधा छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच जो है जीरा पाउडर डाल दूँगी। और फिर इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे ताकि इसका कलर जो है बहुत ही सुंदर आता है कश्मीरी लाल मिर्च से। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप नॉर्मल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है और अब इसमें मैंने सेंधा नमक डाल दिया है, जो हम व्रत में खाते हैं वो सेंधा नमक यहाँ मैंने डाल दिया है। और अब इसमें मैं जो है कस्तूरी मेथी डाल दूँगी। कस्तूरी मेथी से भी आलू टमाटर का सब्जी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो कस्तूरी मेथी भी डाल दिया है मैंने। और सब मसाले को अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि मसाला अच्छे से उसका जो कच्चापन होता है मसाले का वो दूर ना हो जाए। तो इसको हमें धीमी आंच पे अच्छे से भून लेना है। इस तरह से देखिए चलाते हुए हम इसको अच्छे से भून लेंगे और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ चुका है। ये देखिए भूनते भूनते ये जो है एकदम लाल हो चुका है।
ऐसा ही कलर हमें चाहिए, बहुत ही टेस्टी लगता है ये सब्ज़ी खाने में भी और देखने में भी बहुत ही टेम्पटिंग लगता है। अब यहाँ हमारा मसाला भुन चुका है तो अब इसमें मैं पानी ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो ग्रेवी पतला या गाढ़ा भी रख सकते हैं। ज़्यादातर आलू टमाटर की जो सब्ज़ी होती है उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है वो पतली ही ग्रेवी की होती है, लेकिन आप अपने हिसाब से पतला या गाढ़ा उसको कर सकते हैं, पानी एडजस्ट उस हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने पान हमारा जो सब्ज़ी है वो बॉयल हो चुका है। अब इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और यहाँ पर मैं धनिया की पत्ती डाल दूँगी। और ये सब्ज़ी लगभग हमारा तैयार हो चुका है। बहुत ही झटपट ये सब्ज़ी बन जाती है, बस चार से पाँच मिनट लगता है इस सब्ज़ी को बनने में, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये देखिए हमारा सब्ज़ी जो है बन के एकदम रेडी हो चुका है और इसका कलर भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। मैं पास से आपको दिखा देती हूँ कि इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है। और यकीन मानिए खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छा रहता है और व्रत में बहुत फ़ायदा भी करता है आलू और टमाटर। तो आप भी ज़रूर से बनाएं ये सब्ज़ी और इसको आप पूरी के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ आराम से खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ मैंने सर्व कर लिया है हमारा जो सब्ज़ी है और उसको मैंने थोड़ी सी धनिया की पत्ती से गार्निश कर दिया ऊपर से। तो आप भी बनाइए, खाइए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जय माता दी। Thank you for watching my.